प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तेलंगाना दौरे पर हैं। करीमनगर के एक मंदिर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूजा अर्चना की। तेलंगाना दौरे पर पीएम मोदी ने श्री राज राजेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना कर दर्शन किए। मंदिर के पुजारियों ने पूरे विधि विधान और मंत्रोच्चारण के साथ मंदिर में मां पूजा अर्चना कराई। वहीं मंदिर के बाहर मौजूद लोगों का पीएम मोदी ने अभिवादन भी स्वीकार किया। अपने बयानों को लेकर विवादों में रहने वाले और खुद अपनी ही पार्टी की मुसीबत बढ़ाने वाले कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा ने एक बार फिर बेहद शर्मनाक और विवादित बयान दिया है। इस बार सैम पित्रोदा ने नस्लवादी टिप्पणी की है। उन्होंने देश के अलग-अलग हिस्सों में रहने वाले लोगों को लेकर नस्लीय बयान दिया है। सैम पित्रोदा ने भारत के अलग-अलग हिस्सों में रहने वाले लोगों को रंग रूप के आधार पर अलग-अलग बांट दिया है। पित्रोदा ने जहां देश के पूर्वी हिस्से के लोगों की तुलना चीन के लोगों से की है, वहीं पश्चिम के लोगों की अरब के लोगों से की है। साथ ही उन्होंने उत्तर और दक्षिण के लोगों के रंग को लेकर भी बेहद शर्मनाक टिप्पणी की है। कांग्रेस के ओवरसीज अध्यक्ष सैम पित्रोदा के बयान पर प्रधानमंत्री ने वारंगल की जनसभा में पलटवार किया। उन्होंने कहा कि राष्ट्रपति चुनाव के दौरान कांग्रेस क्यों द्रौपदी मुर्मू का विरोध कर रही थी, उसकी असली वजह आज सामने आई है। कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा द्वारा दिए गए नस्लवादी टिप्पणी के बाद कांग्रेस बैकफुट पर नजर आ रही है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने एक वीडियो संदेश के जरिए सफाई दी है कि पित्रोदा का बयान दुर्भाग्यपूर्ण है और कांग्रेस पार्टी इस बयान से किनारा करती है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने उत्तर प्रदेश के रायबरेली में एक चुनावी सभा को संबोधित किया। प्रियंका गांधी ने कहा कि आपका वोट स्वास्थ्य, सड़क, बिजली, रोजगार को जाना चाहिए। कोई नेता यदि वोट मांगने आता है तो उससे पूछो कि आपने हमारे लिए क्या किया।